वहीं Ayodhya में भगवान राम के भव्य मंदिर के निर्माण की तैयारियां जारी हैं। आज श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महामंत्री Champat Rai ने लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने बताया कि अब मंदिर निर्माण के लिए देश भर में संपर्क अभियान चलाया जाएगा और जनता को जन्मभूमि के इतिहास के बारे में बताया जाएगा। Champat Rai ने बताया कि पहले इस मंदिर को छोटा सा सोचा था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने सत्तर एकड़ जमीन ट्रस्ट के नाम कर दी तो अब इसे बड़ा रूप दिया जा रहा है। उन्होंने बताया कि तीन मंजिला मंदिर की लंबाई तीन सौ साठ फीट, चौड़ाई दो सौ पैंसठ फीट रहेगी, जबकि भूतल से शिखर की ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट रहेगी।
पहले ये मंदिर हमने बहुत छोटा सा ही सोचा था। अब चूंकि सर्वोच्च न्यायालय ने सत्तर एकड़ जमीन भगवान के नाम ट्रस्ट को कर दी, तो मंदिर का भी कुछ आकार, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई बढ़ाई गई। अब मंदिर की लंबाई लगभग तीन सौ साठ फीट रहेगी, चौड़ाई दो सौ पैंतीस फीट रहेगी और ये मंदिर तीन मंजिला होगा। हर एक मंजिल की ऊंचाई बीस फीट रहेगी। ग्राउंड लेवल से, भूतल से फर्श प्लिंथ लगभग साढ़े सोलह फीट ऊंचा होगा और इस भूतल से शिखर की ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट हो जाएगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।